नमस्कार दोस्तों आप सबका सवगत है मेरे यूटूब चैनल के उपर जिसका नाम है प्रॉफिटेबल ट्रेडर्स और आज से हम लोग एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है हर स्टॉक कुछ कहता है तो इस सीरीज के अंदर हम लोग स्टॉक की चर्चा कर करेंगे और जानने ही कुछिश करेंगे कि वह स्टॉक जिसका चयन किया गया है उस स्टॉक के अंदर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा तो इस सीरीज के अंदर हम लोग स्टॉक के अनलिसिस भी सीखेंगे और कोई भी अगर रिटेल ट्रेडर फसा हुआ है किसी भी आप लोग यहां पर कुछ ना कुछ सीखेंगे एनलिसिस करना भी और आप लोगों को यहां पर help मिलेगी अपने पैसे को बचाने में और इन्वेस्ट करने में भी तो चलिए चलते हैं आज का पहला स्टॉक जो इस सीरीज का है वो हम यहां पर लेंगे और जो request आई है पहले स इस्टॉक की वह है यहां पर zubilant food की यानि की TOMINO जबर पीजा तो हम उस स्टॉक की यहां पर चरचा करेंगे इस वीडियो के अंदर और देखते हैं उस इस्टॉक के अंदर क्या चल रहा है और उस स्टॉक के अंदर future में क्या हो सकता है तो मैं उमेद करूँगा कि आपको य हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज अब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल नोटिफिकेशन को दमाना मत बूलिएगा ताकि कोई भी वीडियो यहां पर जो भी पोस्ट हो आपको उसका नोटिफिकेशन आपके एप या इमेल के ऊपर तुरंथ मिल ज आप देखी यहां पर मैंने वन डे का चार्ट लगाया हुआ है इन्वस्टिंग.com के ऊपर तो यह स्टॉक जो है अपना 2000 के आसपास का जो लेवल है वो टच करके जब मार्केट 12000 के ऊपर था तब यह 2000 के ऊपर टच करने के बाद जब मार्केट में गिरावट आई बहुत 950 के आसपास बना तो इस स्टॉक के अंदर बहुत तेरी से गिरावट आई जब हमारा मार्केट भी क्रैश हुआ आप देख सकते हो कि 950 पॉइंट का तकरिबन यहां पर गिरावट आई और अब 1150 के बाद यह स्टॉक दीरे-दीरे अपसाइड मूव दिखाने लगा है त तो यह अपसाइड मूव क्यों आ रहा है पहले हम इसकी चर्चा करेंगे और क्या यह अपसाइड मूव एक रियल मूव है यह भी चर्चा करेंगे और अगर यह अपसाइड मूव रियल मूव नहीं है तो इस स्टॉक के अंदर क्या पॉसिबिलिटी होगी डाटा के उपर हम इसकी भी चर्चा करेंगे तो इस वीडियो को लास तक देखिएगा अब देखिए कि ग्यारा सो पचास के बाद इस स्टॉक ने रिकवर करना शुरू किया है और रिसेंटली अभी इस स्टॉक ने क्या कहते हैं लेवल टच किया है लास ट्रेडिंग सेशन के अंदर यानि कि 1150 से ये स्टॉक 1600 के उपर आ गया है साड़े 400 पॉइंट की यहाँ पर रिकवरी देखने को मिली है जो की बहुत अच्छी रिकवरी है किसी भी स्टॉक के लिए तो यहाँ पर यह रिकवरी क्यों हो रही है हम पहले इसकी चर्चा कर लेते हैं लेकिन उससे पहले हमको यह देखना पड़ेगा कि क्या यह मूव सस्टेनिबल है क्या यह जो मूव है यह वाल्यूम के साथ है क्योंकि कोई भी आपको यह समझना पड़ेगा कोई भी upside move तब भी sustain करेगा जब वो volume supported होगा तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि भाई इस stock के अंदर जबरदस up move तो recovery तो आई आनी शुरू हो गई है लेकिन जब से recovery आनी शुरू होई है तब से ही इस stock का जो volume है वो आप देख सकते हो नीचे की तरफ volume decrease होना शुरू हो गया, volume decrease है और यहाँ पर price upside जा रहा है तो it means यहाँ पर volume के साथ हम कह सकते हैं कि divergent create हुआ है इस stock के अंदर और जब कभी भी किसी stock के अंदर divergent create होता है या फिर आप volume के साथ धनर करने के बाद यह कह सकते हो कोई भी upside move कोई भी अगर volume supported नहीं होता है तो वो एक real move नहीं होता है वो एक delivery based bang नहीं होती है या फिर आप कह सकते हो कि वो एक up move जो होता है वो sustainable नहीं होता है तो हम लोगों ने यहाँ पर price action के उपर हमने पता कर लिया है कि जो upside move है यह volume supported नहीं है तो it means अगर यह volume supported नहीं है तो यह stock का जो 1600 का जो price आ चुका है अब तो I hope कि यह वापिस retrace करेगा क्योंकि यह volume supported यहाँ पर नहीं है अब हम चलते हैं इसके कुछ और data points के उपर और हम इसको confirm कर लेते हैं कि क्या यह upside move 1600 के आसपास जाकर sustain करेगा या फिर यह नहीं करेगा उससे पहले हम देख लेते हैं कि जो resistance है यह कहां कहां पर बना हुआ है तो देखिए इस resistance जो है वो 1600 के 1630 के आसपास है यहाँ पर इस stock का on the price action और 1600 के पास से जाके इसी resistance के आसपास जाके यह stock वापिस recover मतलब retrace हुआ है नीचे की तरह तो यहाँ पर 1600 का level जो है बहुत ही जादा resistance वाला level है अगर इसको उपर जाना है तो यह 1600 को level को break करना पड़ेगा वो भी volume के साथ और volume इस stock के अंगर अभी नहीं है मौजूद तो इसके हिसाब से 1600 को जो level है यहाँ पर यह बहुत अच्छा है इसके लिए काम करेगा दूसरी चीच जो इसका support निकल के आता है वो आता है 1450 के आसपास तो 1450 के आसपास जो इसका support है वो निकल के आता है तो support and resistance की हमने यहाँ पर बात कर लिया है तो और हमने यह भी बात कर लिये कि इसका जो upside move है वो यहाँ पर volume supported नहीं है अब हम चलते हैं अगले setup के उपर उससे पहले हम अपना एक favorite setup भी use कर लेते हैं जो की है Fibonacci retracement अगर हम इसकी retracement की बात करें तो आप देख सकते हो के 1560 यहाँ पर इसका 50% का retracement है और अभी current stock जो price चल रहा है वो 1550 चल रहा है तो it means कि यह 50% से retracement होना चाहिए अभी current stock जो है price का जो है 1560 के आसपास इसका 50% का retracement है और यहाँ पर यह इसको retracement करना चाहिए कि क्योंकि Fibonacci का एक retracement level होता है 50% का तो यहाँ पर अभी current price जो है easy के आसपास है I hope कि यह retrace करना चाहिए Fibonacci के हिसाप से तो price action, persistence, volume और Fibonacci दोनों के चारों के चारों जो setup है हमारे यह बता रहे हैं कि यह 1600 और 1550 इस level से retracement करना चाहिए तो अभी हम चलते हैं अपने पांचवे setup के ऊपर और देखते हैं कि क्या यहाँ पर possibility निकल के आती है तो अभी हम चलते हैं अपने sheet के ऊपर यह sheet है और यह जो futures का data है पिछले एक महीने का तो हमको समझना पड़ेगा कि यह stock जब नीचे गीरा था तो क्यों गीरा था और य सब्सक्राइब को जो इस टॉक का जो प्राइस था वो तेरा सो अठाइस था तकरिवन आप देख सकते हो कि यह stock वहां से हमने प्रचा की थी अभी ट्राइजेक्शन वाले चार्ट के ऊपर कि इस टॉक जो है 2000 से नीचे गिरता हुआ आ रहा था और यह stock ने जो bottom मनाया था वो तकरिवन 1150 के आसपास बनाकर वापिस retrace किया था तो आपका यह price जो है यह नीचे गिर रहा था और यहां पर इस दिन अकरिवन 24 मार्च को इस stock ने यहां पर bottom बनाया है तो it means कि जब उपर से नीचे गिरता हुआ stock आ रहा था तो यह जतना भी positions है यह वाले जतनी positions हैं यह जो positions हैं यह क्रिवल और केवल short positions हैं क्योंकि इस वक्त प्राइस का जो stock के जो price है वो नीचे गिर रहा था तो यह short positions थी futures के अंदर लेकिन जब इसने bottom बना के उपर जाना शुरू किया तब आप देख सकते हो कि यह जो change in open interest है जो कि मतलब यह short positions ही stock के अंदर 26th March से वापिस कम होनी शुरू हो गई और धीरे धीरे यह जो positions हैं वापिस minus में आनी शुरू हो गई हैं अगर आप देखोगे यहां पर तो मुकाबल in comparison to previous positions now positions जो है यहां पर दीरे धीरे minus होनी शुरू कहीं और धीरे धीरे यहां पर पूडिशन जो हैं कम होनी शुरू हो गई तो अगर price उपर जा रहा है समझेगा कि price अगर उपर जा रहा है और positions भी यहां पर कम हो रही हैं तो इसका simple सा मतलब है कि जो short positions यहां पर बनाई गई थी 1200 के आसपास इस stock के अंदर इन short positions को futures वाली short positions को cover किया जा रहा है तो short covering यहां पर चल रही है पिछले 10 से 15 दिन से short covering के वज़ा से यह stock का price उपर जा रहा है और इसी वज़ा से हम लोगों ने यहां पर एक conclusion निकाला हमने यहां पर चर्चा भी किया था कि यह जो volume supported up move नहीं है तो क्या यह एक real move है के नहीं है तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि यह real move क्यों नहीं है क्योंकि यहां पर कोई fresh buying नहीं की जा रही है यहां पर एक data points के उपर हमने देख लिया कि price उपर जा रहा है लेकिन fresh buying की वज़र से उपर नहीं जा रहा है यह केवल हो केवल short covering की वज़र से उपर जा रहा है तो अभी हमको इसके कहानी समझ में आ गई है price यह जो उपर जा रहा है क्यों जा रहा है तो I hope कि आपको यह चीज clear हो गया होगा अब हमको यह confirm करना है कि जो फंद्रा सो पचास से लेके और फंद्रा सो की जो range है क्या यह real में एक assistance range है या फिर नहीं है तो इसको भी हम confirm कर सकते हैं कैसे करेंगे इसी sheet के पास आके देखिएगा कि जब यह 1600 के आसपास touch हुआ आखरी दिन आपका 17 अपरेल को तब जाके इसके अंदर एक fresh positions generate हुआ इसका change in open interest अचानक से बढ़ गया अचानक से जब बढ़ गया इसका change in open interest यानि कि इसके अंदर बहुत तेवी से activity हुई है बहुत ज़्यादा activity हुई है और जो price है उसको नीचे लेकर आया गया है आप यहाँ पर देख सकते हो price action की candle के ऊपर भी अगर हम इसको delete कर देते हैं तो यहाँ पर आप इसकी candle देख सकते हो कि यह candle है यह candle एक bearish candle है तो it means कि यहाँ पर जो 1550 से लेकर और 1600 की जो range है वो data के ऊपर वहाँ पर एक fresh short positions create हो रही है तो I hope कि अगर futures के अंदर fresh short positions create हो रही है 1550 से लेकर और 1600 के बीच में तो definitely यह जो range है इस stock के अंदर 1550 से लेकर और 1600 की जो range है definitely यहाँ पर एक resistance का काम करेगी और इसी range को resistance का काम करेगी या नहीं करेगी दूसरे data points के ऊपर भी check कर लेते हैं तो वो क्या है data points वो है हमारी option chain यह इसकी option chain मैंने खोल ली है जो कि इस महिने की है अब आप देख सकते हो कि इस option chain में क्या हो रहा है definitely अभी तो यह price इसका उपर जा रहा है तो आपको premium जो है जो shots create की गए थे वो futures में भी यहाँ पर cover हो रहे है और आपके call side की call unwinding भी यहाँ पर चल रही है इसको आप short covering भी बोल सकते हो जो भी call side में आप बोल सकते हो definitely यहाँ पर थोड़ी बहुत जो positions हैं यहाँ पर cover हुई है पिछले कुछ दिनों में options में भी और क्या कहते हैं आपके futures में भी और price गया है उपर लेकिन एक बहुत ही important बात है जो कि हम बात करें थे resistance level की 1450 से लेके 1600 के बीच में sorry 1550 से लेके 1600 के बीच में तो आप देख सकते हो कि 1550 के उपर यहाँ पर short covering अभी नहीं हुई है positive में ही data है यानि कि यह जो positions है fresh call writing है यहाँ पर और 1600 के उपर जबर 10 call writing चालू हुई है पिछले बीचे दिन तो आप देख सकते हो कि अभी भी यहाँ पर यह जो range है 1550 से लेके 1600 की जो range है यह definitely इस stock के लिए एक बहुत बड़ी resistance के काम करेगी और हमने इसको confirm करे लिया है futures data के उपर भी और options data के उपर भी यह जो range है definitely यहाँ पर एक बहुत बड़ा resistance के काम करेगी और अगर हम put side की बात करें तो अगर आप देख सकते हो कि 1550 पर मात्र 3000 positions खड़ी हुई है put side में और 1600 के उपर positions मात्र 4500 positions है और उसके उपर यहाँ पर positions ही नहीं है put writers भी यहाँ पर 1550 और 1600 के उपर writing करने को तयार नहीं है तो इसका simple सा मतलब है कि trader लोग 1550 और 1600 से उपर जाता हुआ इस stock को नहीं देख रहे हैं तो हमारा data points के उपर इच इच confirm हो गया कि 1550 से लेकि और 1600 की जो range है वो definitely यहाँ पर एक reversal range हो सकती है और यहाँ से price जो है वापिस नीचे घूम सकता है as per the data और यहाँ पर हमने volume को भी consider कर ही लिया है तो आपने देख लिया कि यहाँ पर एक bearish candle बनी है तो अभी क्या हो सकता है कि अभी इस 1550 और 1600 के वापिस घूमने के बाद यह stock कहाँ पर जाके रुगेगा इसका भी हम देख लेते हैं तो यह इसका जो support हमको दिख रहा है वो सबसे ज़्यादा पहला support जो आपको दिखेगा 1400 के आसपास दिखेगा और 1400 के आसपास से अगर यह break करता है तो definitely यह 1300 का आपका 1300 और 1350 के आसपास definitely यह support generate होता है इस range के आसपास क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा put writing यहाँ पर खड़ी है और 1300 के आसपास जाकर ही यहाँ पर एक call writing का विराम लगता है क्योंकि इसके नीचे कोई भी heavy call writing करने को तियार नहीं है तो definitely जो यह start है 1550 से लेके और 1600 के बीच की जो range है यहाँ से गिरेगा गिरना start हो सकता है और इसका जो support मिलेगा इसको 1300 से लेके 1350 की range के आसपास इसको support मिल सकता है as per the option chain और इसका support की अगर हम बात करें तो इसका जो support निकल के आ रहा है वो यहाँ पर हमारे levels के उपर 1365 का support निकल के आ रहा है तो definitely यह stock अब 1350 के आसपास वापिस घूम कर आ सकता है तो I hope कि आपको इस stock का resistance और इसका जो support है 1350 के आसपास का वो आपने यहाँ पर confirm कर लिया होगा इस video के through और अभी आपको समझ में आ गया होगा कि अभी इस stock के अंदर bullish होने का कोई मतलब नहीं है 1600 के आसपास जब भी आपको एक इस stock के अंदर 1 hour या फिर 2 hour की कोई candle एक bearish candle मिले so then you can execute your sell order और आप यहाँ पर 1630 का 1630 का एक level है जो कि मैंने यहाँ पर draw किया हुआ है इसका stop loss लगाने के बाद और 1600 के आसपास या 1500 असपास इस stock के अंदर definitely यहाँ पर आप short positions create कर सकते हो और target जो रहेगा वो 1350 से लेके 1370 का target रहेगा इस stock के अंदर और फिर इसको further analyze करने की जरूरत पड़ेगी क्योंकि positions हमारी daily basis के ऊपर change होती हैं तो अभी इस stock के अंदर bullish नहीं होना है यह stock definitely एक fall देना चाहिए data points और technical points के हिसाब से और यह stock 1350 तक की बापसी करता हुवा नजर आ रहा है technicals के हिसाब से अभी इसका हम final एक और analysis कर लेते हैं जो कि इसका है sector analysis तो देखिए यह जो sector है जिस sector से यह belong करता है वो है nifty FMCG और मैं आपको बता देता हूँ के nifty FMCG एक ऐसा sector है जिसकी गिरावट जो अभी recent nifty के अंदर crash हुआ है उसका जो गिरावट है उसके उस गिरावट के अंदर जो इस sector के पिटाई बहुत ही कम हुई है यह sector ऐसा है जो कि evergreen sector होता है basically क्योंकि इसके अंदर इंसान मतलब जो इंसानों को वही डेली का FMCG का जो समाने वो चाहिए ही चाहिए इसलिए इस sector के अंदर demand कभी कम नहीं होती है बट हम यह कह सकते हैं कि जो pizza का काम है जो domino's pizza करता है जो we learn food का जो काम है वो काम अभी lockdown के विदर से बंद है तो इसका impact भी इस stock के अंदर पढ़ना चाहिए near term के अंदर यह मैं नहीं कहता कि intraday के अंदर ही पढ़ेगा तो इस stock का जो return है हम देख सकते हैं कि भई पिछले एक साल के अंदर इस stock का return भी जो है बहुत अच्छा है यह company बहुत अच्छी है और top 4 के अंदर यह आती है और इस stock का जो return है 15% पिछले एक साल का है और 16% के आसपास पिछले एक महीने का है तो definitely यह company बहुत अच्छी है तो इस stock को आप future के लिए भी जब भी lockdown खुलेगा तो definitely यह company बहुत अच्छा काम करेगी और इस stock को आप अपनी watch list में भी रख सकते हो future के लिए क्योंकि यह stock एक बहुत अच्छे sector से belong करता है और यह stock जो है बहुत अच्छी company का fundamental भी है और returns भी अच्छे हैं इस stock के और यह stock definitely lockdown कुलने के बाद बहुत अच्छा काम करेगा तो यह stock मैंने भी अपनी watch list में रख लिया है अभी तो जैसे ही यह stock 1300 या फिर 1200 के आसपास मुझे मिलेगा तो definitely वहाँ पर एक buying की opportunity यहाँ पर जरूर आएगी और यह lockdown खुलने के बाद बहुत तेली से उपर के तरफ भागना शुरू करेगा यह stock definitely अभी हमारा sector analysis भी हो गया और हर तरीके का analysis हम लोगों ने कर लिया है यहाँ पर और यह stock बहुत अच्छा stock है बहुत अच्छी company के fundamentals हैं हमने यह भी discuss कर लिया है और एक चीज मैं discuss करना चाहता हूँ कि आप लोग यह वस समझेगा कि यह अगले दिन से ही क्या करते है retrace करना शुरू कर देगा यह हमारा एक 15-20 दिन का view होता है और यह stock 15-20 दिन के अंदर जो है हमारा 1350 का जो level है वो definitely यहाँ पर आ सकता है तो I hope यह video आपको समझ में आया होगा और यह video के अंदर जो हमने stock की चर्चा की है वो stock किस तरीके से react कर सकता है यह भी समझ में आया होगा जो लोग intraday करना चाहते हैं वो please इस video को ignore कर सकते हैं क्योंकि यह हमारा एक short term view होगा इस series के अंदर तो यहाँ पर एक swing trading बहुत अच्छी तरीके से आप execute कर सकते हो तो यह swing trading के लिए basically इस तरीके के वीडियो हमारी यहाँ पर इस series के अंदर share की जाएंगी तो उमीद करता हूँ यह video आपको पसंद आया होगा और वीडियो को पसंद आया है तो please share करना जरूर और लिख सकते हो जो भी stock का नाम के उपर सबसे लाइक मिलेंगे उस stock को चुलना जाएगा और उस stock के ओपर वीडियो बनाई जाएगी definitely आप लोगों को कोई भी stock समझ में आता है जिसके ओपर हमने चर्टा करनी चाहिए तो वो stock आप यहाँ पर comment section में लिख सकते हो तो अभी के लिए फिलाल धन्यवाद आपको ये वीडियो दिखने के लिए और अभी मैं इस वीडियो क्लोज करता हूँ और मिलते हैं हमारी अगली वीडियो के अंदर Thank you, thank you so much